नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुर धर्मार्थ पर दोस्तों यदि आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों पीपल एक ऐसा पौधा है जिसकी पूजा से बहुत ही चमतकारी और बहुत ही जल्दी लाभ देखने को मिलता है देखा गया है कि कोई व्यक्ती बहुत समय से बीमार है बहुत चिंतित है और वो पीपल में जल अर्पित करते हैं तो बहुत ही जल्दी उनको दवाई का लाभ होता है और वो स्वस्थ हो जाते हैं आप रूप से चिंतित है शारिरिक रूप से चिंतित है मानसिक रूप से आ बहुत अधिक चिंतित है तनाव में रहते हैं चिंता में रहते हैं कर्ज में डूबे हो किसी भी प्रकार की आपकी परेशानी हो यदि आप पीपल की पूजा करते हैं, पीपल में जल देते हैं, दीप दान करते हैं, परिक्रमा करते हैं, तो आपके जीवन की समस्त समस्याएं बहुत ही जल्दी दूर होती है, भगवान श्री हरी विश्नु का साक्षात नारायन का ही स्वरूप माना गया है, इस व्रिक्ष को और भगवान श्र प्रिक्रिश्न ने स्वयंगीता में ये बात कही भी है कि वरिक्षों में मैं पीपल हूँ तो जब हम भगवान श्री हरी विश्नु की पूजा करते हैं या फिर हम पीपल वरिक्ष की पूजा करते हैं तो बहुत ही जल्दी हमें लाभ प्राप्थ होता है पीपल के वरिक्ष में भगवान श्री हरी विश्नु के इलावा 33 कोटी देवी देवताओं का भी वास माना गया है और जो हमारे पितरी होते हैं पूरवज होते हैं उनकी दिव्य आत्माई भी पीपल के वरिक्ष में अशिर्वाद हमें प्राप्त होता है। करते हैं कि विडियो को लाइक शुरूर करिएगा। वो कामना अवश्य पूर्ण होगी यदि आप धन के लिए बहुत अधिक चिन्तित है। आर्थिक रूप से आप बहुत अधिक चिन्तित है। कर्ज में घिरे हो व्यापार में आपके निरंतर घाटा होता जा रहा है। आपके उपर लोन या कर्ज निरंतर चड़ता जा रहा है। नौकरी मिलने में समस्या आ रही हो, अच्छी नौकरी पाना चाहते हैं, तब भी आप इस उपाय को कर सकते हैं, घर में। बहुत अधिक कलहतलेश रहता है, खर्च अधिक और धन का आगमन बहुत कम है, तब भी आप इस उपाय को करें, जल्दी ही आपको लाब होगा। और कई बार ऐसा होता है कि आपके पास धन तो बहुत आता है, लेकिन वो धन बेवज के खर्चे में निकल जाता है, या तो बीमारियों में या फिर आप ब्यास भर देते हैं, या लडाईज गड़े कचहरी के चकर में आपके धन का खर्च हो रहा है, धन का सदुपियोग नहीं कर पाते हैं और जब भी आपको धन की आवश्यक्ता होती है, आपको कर्ज लेना पड़ता है, यदि आप इस समय चिन्तित है, मतलब धन के किसी भी प्रकार की समस्या से आप चिन्तित होगर, में कलह प्लेस से चिन्तित हो तो इस उपाय को करें जल्दी ही आपको होगा और नौकरी की समस्याएं दूर होंगी बहुत ही अचूक उपाय है, आजमाया हुआ उपाय है, यदि आप विश्वास से करेंगे आपको लाभ बहुत ही जल्दी होगा और मातर एक शनिवार ये उपाय करना है, बस मन में विश्वास रख कर करें, आपका कोई भी काम हो अवश्य बनेगा, करना क्या है, शनिवार के दिन शाम के समय सूर्यास्त के बाद ये उपाय आपको करना है, तो, शनिवार की शाम को आप किसी भी पुराने पीपल विश्व के नीचे जाएं, पुराना पीपल विश्व मतलब कोई पीपल का नया पौधा नहीं होना चा विख्ष के पास आपको जाना है, और शाम के समय जाना है, कुछ सामगरी आपको चाहिए, जब आप पीपल विख्ष के नीचे जाते हैं, तो थोड़ी सी रोली चाहिए और एक छोटा सा लाल कपड़े का टुकड़ा ले सकते हैं, आप जैसे एक लाल रुमाल भी चलेगा, ज उसे कहते हैं, वो आपको चाहिए तो थोड़ा सा ले लीजिए, उसका प्रयोग आपको वहाँ पर करना पड़ेगा, इसके इलावा आपको चाहिए एक आटे का दीपक, आप गाय का धी लेकर जाएं और उससे प्रजवलित करें, या फिर तिल का तेल होना चाहिए, सरसों के तेल से आज हम प्रजवलित नहीं करेंगे, क्योंकि हम ये प्रयोग जो कर रही हैं. धन दायक प्रयोग कर रही है, मनोकामना पूर्ण करने के लिए ये प्रयोग किया जा रहा है, आटे का दीपक जैसा किया. सभी जानते हैं मनो कामना पूर्ती के लिए बहुत ही अचूक उपाय होता है आटे का दीपक आप प्रजवलित करें किसी भी कामना के लिए तो बहुत ही जल्दी आपकी कामना पूर्ण हो जाती है तो हमें ये जो आटे का दीपक और जो भी सामगरी है ये लेकर शाम के समय जाना है, सूरियास्त के समय यानि की जब सूरियास्त हो रहा हो उस समय हमें जाना है, सूरियास्त के बाद से लेकर आपको आठ बजे रातरे तक पीपल की पूजा कर लेनी है, इसके बाद आपको पी पीपल व्रिक्ष के नीचे पहुँच जाएं। अब आपको करना क्या है? सर्वप्रथम जब आप पीपल के नीचे जाएंगे तो आप पीपल देवता को पीपल व्रिक्ष को प्रणाम कीजिए। उसके बाद सभी देवी देवताओं को प्रणाम कीजिए। भगवान श्री ह प्रणाम कीजिए, नमस्कार कीजिए, सभी जो हमारे पित्री पूर्वज होते हैं, उन सब को हरदय से नमस्कार कीजिए, और इसके साथ ही आपको हनुमान जी को नमस्कार करना है, शनिदेव को करना है, शनिवार का, दिन है तो शनिदेव को अवश्य नमस्कार करें, और इस उसके बाद आप एक बार हनुमान चालिसा का पाठ कर लीजिए। आप रोली लेकर गए हैं। आप इसे थोड़ा सा जल देकर आप उसे गीला कर लीजिए और उसके बाद आपकी मनोकामना उस पीपल पत्ते पर अपनी अनामिका उंगली से लिखनी है। नौकरी की समस्या है तो आप नौकरी लिख दीजिए और यदि आपको धन की समस्या है कर। जकी समस्या है जिस भी परेशानी से आप मुक्ती पाना चाहते हैं उस परेशानी को आपको उस पत्ते पर लिखना है। इसलिए थोड़ा सा बड़ा पत्ता हो इस तरह से आपको पत्ता चुनना है, पत्त तोड़ना नहीं है। ये आपको ध्यान रखना है जब आप अपनी मनोकामना लिख देते हैं, उसके बाद उसी पत्ते वाली डाली के उपर आपको साथ बार जो आप कलावा लेकर गए हैं, वो बांध देना है। कलावे को साथ बार घुमा दीजिये और बहुत धीला बांधिये ताकि पत्ता तूटेना बहुत आराम से उसको बांध दीजिये, उसके बाद जो बचा हुआ कलावा है, उसे आप अपने दाहिने हाथ में बांध लीजिये, साथ बार लपेट लीजिये, यदि थोड़ा सा ही कलावा हो तो उतना भी बांध सकते, लेकिन यदि आपके पास अधिक कलावा बचा हुआ है, तब साथ बार अपने हाथ में भी घुमा कर बांध लीजिये, इसके बाद आपको पीपल व्रिक्ष की चाया में ही बैठ कर एक मंतर का जाप करना है, बहुत ही चमतकारी मंतर है, अचूक मंतर है, नोट कर लीजिये हम स्क्रीन पर भी इसको आपको दे रही हैं, आप इस मंतर को नोट कर लीजिये, ओम इस मंतर का जब आपको पीपल व्रिक्ष की चाया में करना है, पीपल व्रिक्ष चाया में बैठ कर जपा कोई भी मंत्र बहुत ही जल्दी सिध्ध हो जाता है और बहुत ही जल्दी आपकी कामना को पूर्ण कर देता है आप चाहे हनुमान चालिसा का पाठ करें सुन्दर कांड का पाठ करें या फिर कोई भी पाठ कोई भी मंत्र यदि आपको करना हो तो यदि आप पीपल की चाया में बैठ कर करते हैं, तो बहुत ही जल्दी आपके मन की कामना पूर्ण हो जाती है, पीपल व्रिक्ष के नीचे बैठ कर चाया में बैठ कर यदि हम अपने मन की कोई बात कहते हैं, कोई कहते हैं, तो उसका निवारन बहुत जल्दी हो जाता है, इसलिए आपको ये ज जब करना है. वो पीपल वरिक्ष की चाया में ही करना है. यदि आप माला ले कर जाते हैं, तो रुद्राक्ष की माला ले जाए, माला पर नहीं. करना चाहते हैं आप ऐसे भी जैसे की आधा घंटा या 45 मिनट जितना भी आपके पास समय हो अधिकधिक संख्या में इस मंतर का जब कर लीजिए यदि आपके पास माला नहीं है, तो और यदि आपके पास माला है, तो 108 मनकों की माला की लेकर जाए और 3 माला इस मंतर का जब कर लीजिए इस प्रकार से आपको जाप करना है जाप जब आपका पूरा हो जाता है, आप पीपल वरिक्ष को प्रणाम करें, सभी देवी देवताओं को प्रणाम करें, अपने पित्रों का आशिरवाद लें और पित्रों को हरदय से नमस्कार करें, शनी देव को प्रणाम करें, हनुमान जी को प्रणाम करें, सभी देवी अपने मन की कामना भी वहाँ पर कहें कि है पित्री देवता, है भगवान श्री हरी विश्नु, फिर है हनुमान जी सभी देवी देवताओं का स्मरण करते हुए आपके मन में जो भी परिशानी हो, जो भी आपकी इच्छा हो जरूर पीपल व्रिक्ष के नीचे कहनी चाहिए, बहुत जल्दी पीपल व्रिक्ष के नीचे कही गई कामना पूर्ण हो जाती है, और समस्या कोई भी हो बहुत जल्दी उसका निवारन हमें मिल जाता है, तो आपको करना क्या है, सबको प्रणाम करने के बाद आप जो लाल कपड़ा लेकर गए हैं, उस लाल कपड़े में प फिर सभी देवी देवताओं को प्रणाम करते हुए अपने मन की कामना मन में रखकर भगवान श्री हरी विश्नु सहित सभी देवी देवताओं से कहने के बाद ये मिट्टी लेकर आपको अपने घर आ जाना है, घर में आप ये मिट्टी अपने धन रखने के स्थान पर र अपने व्यापार के गल्ले में रख दीजिए, कहीं भी धन रखने के स्थान पर आपको ये मिट्टी रखनी है, बहुत ही जल्दी आपके जीवन में यदी धन की समस्या है, तो उससे आपको छुटकारा मिल जाता है, और जब धन घर में आता है, आप पर्मा लक्षमी की अपस में प्रेम जवहार भी बनता है, घर में सतभावना आती है, कलह प्लेस सब दूर हो जाते यदि धन का आगमन निरंतर घर में होने लग जाता है, और धन घर में टिकने लग जाता है अब आपके प्रश्ण होंगे कि इस उपाय को हमें कब तक करना है, देखिये इस आप ये उपाय करेंगे घर में लाकर अपने धन रखने के स्थान पर वो मिट्टी रख देंगे तो इसके बाद चमतकार आप स्वयन देखेंगे। हमेशा आप अपने घर में रखें, अपने धन रखने के स्थान पर रखें, कभी भी आपको धन संबंधी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। इस उपाय को ना करें। जब आप शुद्ध हो तभी इस उपाय को करें और जब आप ये उपाय करें। आपको एक ही बात का ध्यान रखना है कि आप जब वो मिट्टी उठा रहे हो, पीपल व्रिक्ष के नीचे से, तो आपको कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं. चुपके से आपको मिट्टी उठानी है, यदी आसपास लोग होते भी हैं, तब इतनी सावधानी से आप मिट्टी उठाए कि कोई आपको देखे नहीं या टोके नहीं. बस यदी आप इस तरह से इस उपाय को कर लेते हैं, यकीन मानिये बहुत ही चमतकारी लाब होता है. इस उपाय को करने से पीपल का व्रिक्ष देव व्रिक्ष माना गया है, श्री हरी विश्नु और सभी देवी देवताओं का पित्रों का व्रिक्ष माना गया है, तो इसके नीचे की मिट्टी इतनी पवित्र है कि आपके मन की कोई भी इच्छा हो बहुत जल्दी पूल्न हो जाती है, बहुत जल्दी आपको चमतकारी लाब भी, राप्त होता है, तो उम्मीद करते हैं, आज की वीडियो से आपको लाब अवश्य होगा, ये वीडियो आपके लिए उप्योगी सिद्ध होगी, दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया है, तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर साझा करें, साथ ही चैनल को सबस्क्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबा दें, ताकि आने वाली सभी वीडियो का आपको मिल सके, वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का तह दिल से धन्यवाद करते हैं.